Hello friends, welcome back to my channel, मैं Sneha. आज कुछ विंटर प्लांट्स पे हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर भी कीजिएगा। मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो सबसे फर्स्ट में देखिए कुछ ऐसे प्लांट मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ जिनको आप इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और ये नवंबर का मंथ बहुत अच्छा होता है जो आप एक प्लांट से कई ढेरों प्लांट बना सकते हैं। आपके पास पुराना प्लांट है तो आप उससे भी कटिंग से उसको ग्रो कर सकते हैं। तो ये कुछ सर्दियों के प्लांट हैं जिनको आप कटिंग से ग्रो करके लगभग कुछ तो पूरे साल चल जाते हैं, कई सारे प्लांट ऐसे होते हैं। और कुछ होते हैं कि आप कटिंग से ग्रो करके एक से कई प्लांट बना सकते हैं और विंटर में एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि विंटर के प्लांट वैसे तो 25 से 30 रुपए में आसानी से मिल जाते हैं, 25 रुपए में मिल जाते हैं, 20 से 25 रुपए में। लेकिन फिर भी जब हमको गार्डन थोड़ा तैयार करना होता है, ज़्यादा प्लांट लगाने होते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा बजट हमारा हो जाता है। काफ़ी प्लांट अगर हम लेना चाहें तो हम एक ही प्लांट से कई सारे कटिंग लगाकर उनको कई सारे प्लांट बना सकते हैं। थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन एक कटिंग आप लगा देंगे तो वो धीरे धीरे ग्रो होती रहेगी, फिर उसकी आप दूसरी कटिंग लगा देंगे तो फिर ग्रो होता रहेगा। इस तरह से करते करते, और ये ऐसे फूल होते हैं जो आपको अप्रैल मई तक फूल देते हैं। अप्रैल तक तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं, फिर आप थोड़ा छाया में रख लेंगे तो मई जून तक भी ये प्लांट चल जाते हैं। तो आज इन्हीं पे हम बात करने वाले हैं। तो सबसे फर्स्ट में देखिए मैं कलांचो पे बात करूंगी। कलांचो की आपके पास कोई सी भी वैरायटी हो, जो भी वैरायटी हो, आप छोटी सी कटिंग उसकी लीजिए और कट करके उसको कटिंग लगा दीजिए। कटिंग से ग्रो करने से क्या होता है, एक तो हमारे पास जो पुराने प्लांट होते हैं उससे हम नई प्लांट तैयार कर लेते हैं और उसके साथ ही ढेर सारे हमारे पास प्लांट भी हो जाते हैं। आप एक प्लांट नर्सरी से लगभग हंड्रेड रुपीज़ का लेकर के आएंगे, उससे आप दो कटिंग अगर उसने उसकी कटिंग लगा दी तो आपके पास वो आने वाले टाइम में या उसी सीज़न में वो फ्लावरिंग कर देगा, तो आपके पास तीन प्लांट उसके हो जाएंगे। नेक्स्ट टाइम पे आप उसको और ग्रो कर सकते हैं। इसके बाद देखिए ये है इम्पेशन। इम्पेशन का प्लांट जो होता है ये भी कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है। मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ से, ये देखिए यहाँ से कट करके आप किसी भी तरह से इसको कट कर सकते हैं। यहाँ पे एक नोड कम से कम होना चाहिए, ये देखिए एक नोड होना चाहिए। आप इस तरह से सैंडी सॉइल लीजिए और इसमें इसको लगा दीजिए। ये देखिए बहुत ईजिली कटिंग से ग्रो होने वाला प्लांट है और बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है, तो इसको भी आप ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद जो ये एक हाइब्रिड इम्पेशन होता है, इसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं अगर आपके पास इसका मदर प्लांट है, बड़ा प्लांट है तो। ये तो मैंने अभी सैपलिंग लगाई है तो मैं अभी इसको डिस्टर्ब नहीं करूँगी। देखिए यहाँ से साइड से और ब्रांच निकल रही है, तो देखते हैं आने वाले टाइम में अगर इसमें अच्छी ग्रोथ निकल गई तो मैं एक दो कटिंग इसकी लगा दूँगी। इसके बाद देखिए ये बिगोनिया, ये सारे प्लांट मैंने कटिंग से ही ग्रो किए हैं। आपको दिखा दूँ तो यहाँ पर देखिए, ये प्लांट मैं सैपलिंग नर्सरी से लेकर आई हूँ। बाकी के ये जो प्लांट आप देख रहे हैं, ये सब मैंने कटिंग से लगाए हैं। कुछ टाइम पहले मैंने कटिंग लगाई थी और देखिए अब इनमें फ्लावरिंग भी हो रही है। एक कटिंग मैंने अभी कल टूट गई थी तो इसको भी लगा दिया है इसमें तो ये ग्रो हो जाएगी। लगभग एक हफ़्ते पंद्रह दिन में ये ग्रो हो जाएगी। तो बिगोनिया का प्लांट भी आप कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। तो इसके बाद देखिए ये है succulent. आप succulent की छोटी से छोटी कटिंग ले करके, ये देखिए मैंने कुछ कटिंग तोड़ के रखी हुई थी, लगभग तीन चार दिन पहले रखी थी। एक चीज़ आपको ज़रूर ध्यान रखना है, इसकी कटिंग आप जब भी कट करते हैं ना तो उसको दो तीन दिन ड्राई ज़रूर कर लीजिए। देखिए थोड़ी सी टेढ़ी सी हो गई रखे रखे। और ड्राई करने के बाद आप इसको कहीं पर भी लगा देंगे। ये देखिए इस तरह का पॉटिंग मीडिया, वैसे कोकोपीट और सैंड में अगर आप इसको लगा देते हैं तो ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो ये देखिए मैं डायरेक्ट इसको इसी प्लांट में लगा देती हूँ, ये देखिए इसी में लगा देती हूँ और ये इसी में ग्रो भी हो जाएगा। तो ऐसे करके आप इसके कई सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने अपने गार्डन में कितने सारे प्लांट कटिंग से ग्रो किए हैं। यहाँ से यहाँ तक पूरा देखेंगे, ये सारे प्लांट मैंने कटिंग से ही ग्रो किए हैं। तो succulent को भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, साथ में आप इसको लीफ से भी ग्रो कर सकते हैं। आपको लीफ दिखा दूँ, ये देखिए कोई भी लीफ टूट जाती है तो आप उसको फेंके नहीं, और ये देखिए इस तरह से वो ग्रो हो जाती है। तो कहीं पर भी आप किसी भी गमले में, खाली गमले में डाल दें, धीरे धीरे वो ग्रो हो जाएगी और एक नया प्लांट वहाँ पर बेबी प्लांट बन जाएगा। तो succulent को आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। इसके बाद देखिए डहेलिया, आप डहेलिया की कटिंग इस समय अभी भी लगा सकते हैं, बहुत ईजिली ग्रो होने वाला प्लांट है। और देखिए कल मैंने पिंच करके यहाँ पे कुछ कटिंग लगाई थी और देखिए पूरी की पूरी फ्रेश लगी हुई है, ये आप देख सकते हैं। इसी गमले में मैंने बस ऐसे ही लगा दिया है और सिर्फ ऊपर की छोटी छोटी टिप थी जिसको मैंने लगा दिया है। और ये बहुत ही आसानी से आपको दिखा दूँ एक टिप कट करके, और ये देखिए इस तरह की टिप ले करके मैंने इनको यहीं पर गमले में लगा दिया है, ये देखिए। और बिल्कुल फ्रेश कटिंग हमारी कल से आज भी बिल्कुल मुरझाई नहीं है। तो ये कटिंग हमारी लगभग पंद्रह से बीस दिन में ग्रो हो जाती है। तो डहेलिया का प्लांट बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है। सितंबर से लेकर नवंबर तक इसकी कटिंग आप बहुत अच्छे से लगा सकते हैं, बहुत ईजिली ग्रो हो जाते हैं। तो डहेलिया को भी आप इस समय ज़रूर ग्रो करिएगा। अगर पिंचिंग करते हैं तो उसकी पिंचिंग ऊपर की टिप को फेंकिए मत, उसको भी आप कटिंग ग्रो कर दीजिए। इसके बाद देखिए पिटूनिया, अगर पिटूनिया को आप पिंच करते हैं तो उसकी भी कटिंग आप फेंकिए मत, उसको भी आप ग्रो कर दीजिए। ये देखिए नीचे मैंने सेकंड फ्लोर पे लगाई है इसकी कटिंग, तो वो बहुत ही अच्छी हेल्दी है क्योंकि उनको धूप नहीं लग रही है, लेकिन इसमें थोड़ी सी धूप पड़ रही तो मुरझाई हुई है। अगर मैं इसको छाया में रख देती हूँ तो ये मेरी कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती, अभी भी हो सकता है ग्रो हो जाएगी। तो अगर आप कटिंग को लगाते हैं तो छाया में रखिएगा कटिंग लगाने के बाद, तो प्लांट आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। बहुत ही आसानी से पिटूनिया का प्लांट भी आपका ग्रो हो जाएगा। देखिए कितनी सुंदर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। और जैसे भी मैं पिंचिंग करूँगी, जब भी करूँगी इनकी पिंचिंग, जैसे आपका प्लांट बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है तो आप पिंचिंग कर सकते हैं। मैंने एक एक बार इनकी पिंचिंग की थी तो फिर दोबारा अभी नहीं किया है। एक बार करने के बाद ये काफ़ी अच्छे घने हो गए हैं प्लांट। और देखिए कितने सुंदर सुंदर फूल निकल करके आए हैं, सब में अलग अलग कलर। देखिए इसमें ऐसा पिंक है, ये थोड़ा सा पर्पलिश सा है, ये डार्क मतलब बीच में पिंक है, सामने किनारे में लाइट है, ये वाइट है, ये भी वाइट है, इस तरह से। तो पिटूनिया की भी कटिंग लग जाती है, थोड़ा इसको टाइम लगता है। बाकी जैसे डहेलिया पंद्रह दिन में ग्रो हो जाएगा, बीस दिन में, इसको कम से कम एक महीना लग जाता है ग्रो होने में। इसके बाद मैरीगोल्ड, आप मैरीगोल्ड की कटिंग बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। मैंने देखिए यहाँ पे चार प्लांट तैयार किए हैं कटिंग से, ये देखिए। इसकी भी छोटी सी कटिंग लेकर के आप लगा देंगे। ये देखिए दो कटिंग यहाँ पर है मेरी और दो कटिंग ये देखिए इनमें फूल भी आने लगे हैं। तो इनको पिंच करके मैंने लगाया था, जैसे नीचे की कटिंग जिनमें फ्लावर नहीं आ रहे हों, या तो आप कलियों वाला भी लगा देंगे ना। अब नीचे ऐसे पूरे मतलब बड़ी बड़ी ब्रांच है, नहीं मैं आपको दिखाती, सभी में फूल आ गए हैं। तो नीचे जिसमें फूल नहीं आ रहे हैं वो वाली ब्रांच लेकर के अगर आप इसकी कटिंग लगा देते हैं तो बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग एक हफ्ते में तैयार हो जाती है। तो मैरीगोल्ड को भी आप कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। इसके बाद देखिए जीनिया, जीनिया के प्लांट को भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से ये भी कटिंग से ग्रो हो जाता है। कटिंग इसकी कोकोपीट और सैंड में आप लगा दीजिए, बिल्कुल हफ्ते पंद्रह दिन में इसकी कटिंग भी ग्रो हो जाएगी। तो बहुत ही ईजिली ग्रो होने वाला है। डेंथस की कटिंग आप ग्रो कर सकते हैं। इस तरह से देखिए एक कटिंग आप लीजिए, यहाँ से इस तरह से कट कीजिए, नीचे की पत्तियाँ हटाइए और इसको आप छाया वाली जगह में रखिए। एकदम से धूप में नहीं रखना है आपको, बिल्कुल छाया वाली जगह में ही रखना है। और जहाँ से हमने कटिंग ली है ना, यहाँ से देखिए जो छोटे छोटे ब्रांच निकल रहे हैं ये बहुत अच्छे से डेवलप होंगे और काफ़ी घना हो जाएगा हमारा और ज़्यादा प्लांट। बस इसका एक चीज़ ध्यान रखना है, इसके सूखे फूलों को आप हटाते रहें तो प्लांट आपका बहुत अच्छा हेल्दी रहेगा। ये देखिए, तो चलिए इसकी कटिंग भी हम लगा देते हैं। तो जो छाया वाली प्लेस है कोई सी भी, उसमें हम इसको ग्रो कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए डॉग फ्लावर को मैंने अभी थोड़ा छाया में रखा है, इसी में हम इसकी कटिंग को लगा देंगे। जब थोड़ा सा स्टैंड हो जाएगी हमारी कटिंग अच्छे से तो हम इसको फिर धूप में शिफ्ट कर देंगे। तो अभी तीन चार दिन इसको छाया में ही रखूँगी। तो यहाँ पर मैंने इसकी कटिंग लगा दी। इसके बाद हम थोड़ा सा इसको वाटरिंग भी कर देंगे। तो अभी तो पानी निकालने के लिए कुछ है नहीं। ये देखिए कटिंग लगाने के बाद हम थोड़ा सा पानी दे देंगे यहाँ पर, ताकि हमारी कटिंग मुरझाए, सूखे नहीं। और एक चीज़ बता दूँ, कोई भी विंटर का प्लांट्स, कोई भी विंटर का प्लांट्स आप इस तरह से एकदम से मिट्टी उसकी मत सूखने दीजिएगा, नहीं तो आपका प्लांट स्ट्रेस में आ जाएगा। चाहे वो डहेलिया हो चाहे पिटूनिया हो, एकदम से मिट्टी मत ड्राई होने दीजिएगा, ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। नहीं तो एक बार मिट्टी सूखती है तो प्लांट पूरा स्ट्रेस में आ जाता है, पिटूनिया तो मर भी जाता है। इसलिए पिटूनिया की मिट्टी कभी भी एकदम से ड्राई मत होने दीजिएगा। इसके बाद देखिए पेंटास का प्लांट, आप पेंटास को भी बहुत इसलिए ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है। और इसकी डेड हेडिंग आप करते रहिए तो आपका प्लांट काफ़ी अच्छा रहेगा। ये मेरा लास्ट ईयर का प्लांट है और थोड़ा सा भी न्यूट्रिएंट्स की इसको कमी है, मैंने इसको कोई खाद वगैरह नहीं दी है। तो खाद एक महीना में गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट आप इसको देते रहेंगे तो आपका प्लांट काफ़ी अच्छा हेल्दी रहेगा। तो इसकी भी आप टिप ले करके कहीं पर भी लगा दें तो बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है और ग्रो भी हो जाता है। चलिए मैं आपको इसके अपडेट भी दिखा देती हूँ।
तो ये देखिए, डहेलिया की भी मैंने आपको दिखा दी। ये देखिए कितनी अच्छी रूटिंग हो गई है। और <laughs> अभी तो मैं इसको रिपोर्ट नहीं कर रही हूँ, बस आपको दिखाया है निकाल के। साथ में ये कलांचो भी हमारा, ये देखिए, एक हफ़्ते भी नहीं हुआ है शायद इसको मुझे लगाया और कितनी अच्छी इसमें रूटिंग हो गई है। ये देसी कलांचो है वैसे, लेकिन देसी हो या हाइब्रिड हो, एक हफ़्ते में या पंद्रह दिन में इनकी कटिंग ग्रो हो जाती है। इसके बाद देखिए ये एक अजवाइन का प्लांट होता है, बहुत ज़्यादा सुंदर और इसकी जो खुशबू होती है ना, बहुत अच्छी होती है। तो आप इसको भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो कर सकती है। ये तो देखिए मैंने निकाल के गमले से रखा था, लगभग एक महीने से यहीं पर पड़ा हुआ है, मैंने इसको लगाया भी नहीं, पर ये बहुत ही आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है। ये देखिए इस तरह से इसकी सैंड और कोकोपीट में हम इसकी कटिंग लगा देते हैं तो ये बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है, बहुत ही आसानी से। तो डहलिया को हमने जब निकाल ही लिया है तो चलिए मैं इसको रिपोर्ट कर देती हूँ। ये देखिए ये हमारा पॉट खाली पड़ा हुआ है यहाँ पर। और वैसे तो मैं यहाँ पे विंटर प्लांट लगाने वाली थी, मतलब जो सैपलिंग लाई थी, पर कोई नहीं, ये ग्रो हो जाएगा तो हम इसको कहीं और भी शिफ्ट कर सकते हैं, नहीं तो इसी में ये फ्लावरिंग करेगा। ये देखिए इसके बाद हम इसको थोड़ा सा पानी दे देंगे। तो ये कटिंग हमारी लगभग पंद्रह दिन में ये हमारी ग्रो हो गई है, पंद्रह या बीस दिन में हुआ होगा। तो इस तरह से कलांचो तो मुझे लगता है पाँच छः दिन ही हुआ है लगाया, छः सात दिन ही, ज़्यादा दिन नहीं हुआ है। तो इस तरह से आप इनको ग्रो कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आप इस समय चाहे तो गुलाब की भी कटिंग लगा सकते हैं। ये भी आसानी से अक्टूबर नवंबर में बहुत आसानी से, मतलब नवंबर के मंथ में लगाए जा सकते हैं। तो गुलाब को भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए मैंने प्रूनिंग की, प्रूनिंग के बाद का अपडेट देख लीजिए, रिजल्ट देख लीजिए, बहुत अच्छा निकल करके आया है। और यहाँ पर देखिए कितनी सुंदर सुंदर कलियाँ भी बनने लगी हैं, प्लांट भी काफ़ी अच्छे हेल्दी हैं। इनमें थोड़ा सा मैं रोगोर का स्प्रे आज शाम को कर दूंगी। देखिए फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। हमारा जो डार्क वाला एकदम डार्क मरून कलर का गुलाब है, बहुत सुंदर इसके फ्लावरिंग स्टार्ट हो गए हैं। देखिए तो आप गुलाब को भी इस समय कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। आप इस समय जेट प्लांट की कटिंग भी लगा सकते हैं। जेट प्लांट को जैसे आप पिंच करते हैं ना इस तरह से, तो बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। कहीं से भी तोड़ करके आप छोटी से छोटी कटिंग भी इसकी किसी भी गमले में आप इसकी लगा देंगे तो बहुत ही ईजिली ये ग्रो हो जाएगी। कहीं पर भी आप लगा दें, किसी भी गमले में आप इसको लगा दीजिए इस तरह से, तो ये कटिंग हमारी ग्रो हो जाती है बहुत ही आसानी से। एक हमारा पेपरोमिया का प्लांट है जो हर सीज़न में बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत प्लांट लगता है। ये देखिए ये पेपरोमिया का प्लांट है, बेबी रबर प्लांट भी बोलते हैं। बहुत ढेर सारे मैंने इसके प्लांट तैयार किए हैं। यहाँ पर देखिए कितना ये सारा मैंने कटिंग से लगाया हुआ है। ये ऑल टाइम मतलब परमानेंट प्लांट है, पूरे साल चलता है और पूरे साल इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। तो आप इसको भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। पानी में भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। मैंने ये वाला जो पॉट्स तैयार किया है ये पानी में ही पहले तैयार किया था, इधर देखिए। इसके बाद देखिए क्रिसेंथेमम, आप क्रिसेंथेमम की भी कटिंग लगा सकते हैं, बहुत ईजिली ग्रो हो जाते हैं ये देखिए। पर क्रिसेंथेमम के लिए थोड़ा सा हमको शुरू से तैयारी करनी होती है, मतलब जुलाई से अगर इनकी कटिंग हम लगा देते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है, और नहीं तो फिर अभी भी आप ग्रो कर सकते हैं। थोड़ा लेट से फ्लावरिंग होगी लेकिन अभी भी कटिंग इनकी ग्रो हो जाएगी। इसके बाद देखिए ये है साल्विया, आप साल्विया की भी कटिंग लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने लास्ट ईयर इनके कई सारे प्लांट्स कटिंग से तैयार किए थे। अभी मेरे पास दो प्लांट हैं और मैं अगर पिंचिंग इनकी करूँगी तो इनकी कटिंग और लगा दूँगी। तो ये शायद रेड वाला ही है। बहुत सुंदर इनमें फ्लावरिंग होती है, बहुत प्यारे दिखते हैं। तो आप इनको भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद देखिए हाइब्रिड जो विनका होता है, उसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। मेरे पास ये सैपलिंग मैंने ला करके लगाई है। अगर आपके पास बड़ा प्लांट है तो इसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसके बाद देखिए वर्बीना वर्बीना की कटिंग भी चलिए मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ, क्योंकि मुझे भी इसके लगाने थे एक दो कटिंग। तो चलिए इसकी मैं कटिंग आपको लगा के ही दिखा देती हूँ किस तरह से हम इसकी कटिंग को ग्रो करते हैं। एक मिनट, थोड़ी ऐसी ब्रांच लेंगे जो अभी थोड़ा अलग हो। चलिए छोटी वाली ब्रांच हम यहाँ से ले लेते हैं। ये देखिए, ये छोटी सी ब्रांच हम लेंगे। इसमें देखिए एक नोड है यहाँ पर और इसकी कटिंग हम छाया में ग्रो करेंगे। तो अगर एक प्लांट से कई प्लांट आपको तैयार करने हैं तो आप इस तरह से इसकी कटिंग को लीजिए और कहीं पर भी लगा दीजिए। तो ये देखिए इसी पॉट में, क्योंकि अभी मैं एक हफ़्ते इसको छाया में ही रखने वाली हूँ तो मैंने इसी पॉट में इसको भी लगा दिया। और इसी में मैंने डायंथस की भी लगा दी है, साथ में हमारा डॉग फ्लावर की सैपलिंग भी लगी हुई है। तो इस तरह से आप इसको छाया वाली जगह में रखें कटिंग लगाने के बाद तो आपके प्लांट जल्दी ग्रो होंगे। तो इस तरह से आप एक ही प्लांट से कई सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। आपके पास पुराने प्लांट हैं तो भी नए प्लांट आपके ऐड हो गए हैं, जैसे थोड़ा बढ़ गए हैं तो एक प्लांट से ही आप और उसके प्लांट तैयार कर सकते हैं। इस तरह से ग्रो करके ढेर सारे प्लांट आप अपने गार्डन में तैयार कर सकते हैं। कलंचो, बिगोनिया, पर्सलेन, सॉरी, इम्पेशन, ये तो ऐसे प्लांट हैं जो परमानेंट पूरे पूरे साल भी चल जाते हैं बहुत अच्छे से। और साल्विया है जैसे तो अप्रैल मई तक चलता है, इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छी चलती है। और कटिंग से अगर आप ग्रो ग्रो करते रहेंगे तो और भी ज़्यादा टाइम तक ये चलता रहेगा। तो बहुत ही ब्यूटीफुल से प्लांट हैं जिनको आप कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा सुंदर अपने गार्डन को ब्यूटीफुल बना सकते हैं कम बजट में। तो बस फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।